Hello everyone, how are you? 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 नमस्ते अस्सलाम सत श्री अकाल। नमस्ते अस्सलाम सत श्री अकाल। Hello everyone, how are you? कैसे आप सब लोग? अब आप सुबह सुबह ये सोच रहे होंगे कि मैं क्लास लेने की बजाय इनकी मसाज क्यों कर रहा हूँ। दरअसल ये हमारे यहाँ पे स्टूडियो में काम करते हैं, ये सारा कैमरा जितना भी काम है ना, कैमरा वर्क है, वो ये ऑपरेट करते हैं। अब इन्होंने मुझे कहा कि आज बहुत ठंड हो रही है और मेरे से काम नहीं होगा। तो मैंने कहा अगर काम नहीं होगा तो मैं क्लास कैसे स्टार्ट करूंगा। तो मैंने कहा एक काम करते हैं, आपकी जितनी भी बॉडी के पार्ट्स अटक गए हैं ना, उस पर थोड़ी सी हम लोग मसाज करेंगे। कैसे? ऐसे इनकी मसाज होगी थोड़ी सी। दिक्कत ये है कि दिल्ली में बहुत ठंड है, तो इनकी वजह, इस ठंड की वजह से इनके जितने भी बॉडी पार्ट्स हैं वो अकड़ गए हैं बहुत ज़्यादा। अगर आपके भी वहाँ पे बहुत ज़्यादा ठंड हो रही है तो आप भी एक एक पार्टनर लीजिए, एक दूसरे की मसाज करना शुरू कर दीजिए। कम ऑन स्टार्ट। एक एक पार्टनर लेके मसाज स्टार्ट कर देंगे। पहले हम लोग जाएंगे हाथों पे, जैसे कि ये हाथ है, यहाँ से हम लोग शुरू करेंगे अच्छे से टैप करते हुए। Then second part हमारा शोल्डर्स, then वापस से लेफ्ट हैंड आ जाएगा, यहाँ पे हम लोग शुरू कर देंगे टैपिंग। अब जैसे ही हमारी अपर बॉडी कंप्लीट हो जाएगी, खड़े हो जाइए सर, हाँ जी, उसके बाद अपर बॉडी जैसी हमारी कंप्लीट हो गई, हम लेग्स की तरफ आएंगे। कैसे? तो आइए, टांग उठाएंगे अपनी ऊपर, लेग्स पे हम लोग टैपिंग करेंगे ताकि लेग्स में जितनी भी अकड़न है वो क्लियर हो जाए। एक बार आपकी राइट लेग हो गई, उसके बाद लेफ्ट लेग, लेफ्ट लेग के ऊपर टैपिंग शुरू हो जाएगी। जैसी थाइज, दोनों थाइज हो गई हमारी, उसके बाद हमारी बॉडी के नीचे की जो पार्ट है, लेग्स जितनी भी है पूरी ऊपर करिए, यहाँ पर हम लोग टैपिंग शुरू करेंगे। सेम जैसे लेफ्ट में मैंने किया, राइट में वापस शुरू करेंगे। ठीक है, क्लियर है? तो दो दो के पेयर्स में आप लोग आएंगे। पहले बॉडी में जितनी भी अकड़न है उसको हम लोग हटाएंगे। दो दो के पार्टनर्स में जल्दी से खड़े हो जाइए। अब जैसे सर ने मेरी, अब मैंने सर की मसाज की तो सर थोड़ी सी मेरी भी मसाज करेंगे। आइए सर, अब अब आपकी बारी है। तो सबसे पहले हाथों से टैपिंग स्टार्ट, हाथों से, उसके बाद शोल्डर्स पे आएंगे हम लोग, शोल्डर्स पे, then left hand की तरफ जाते हुए लेफ्ट हैंड पे टैपिंग, यस, That's nice. हाँ, अब जैसे ही हाथ हो गए हमारे, हमारे शोल्डर्स हो गए, उसके बाद सीधा हमारी बारी आएगी टांगों की। हमारी लेग्स यहाँ पे थाइस को अच्छे से टैप करेंगे ताकि जितनी भी अकड़न है सब निकल जाए। उसके बाद लेफ्ट वाली हो गई तो लेफ्ट के बाद राइट थाई आएगी, उसको आप लोग टैप करेंगे अच्छे से, जोर से, अच्छे से जोर से टैपिंग। उसके बाद नीचे का हिस्सा हमारा, उसको टैप करेंगे दो दो के पार्टनर्स में, और राइट वाला। Clear? Easy. Thank you sir. अब आप काम करिए जाके, मैंने अच्छे से आपकी मसाज कर दी है, जाइए। Thank you. तो अगर आपने अभी भी मसाज शुरू नहीं की है तो दो दो के पार्टनर में जल्दी से खड़े हो जाइए, दो दो के पार्टनर्स में। यस, जो लोग बैठे हुए हैं वो बैठ के बैक के ऊपर टैपिंग कर सकते हैं। हाथ खोलिए, आप अपने हाथों पे टैपिंग कर सकते हैं। अगर आपके पास वहाँ ज़्यादा लोग नहीं है और आप इंडिविजुअली करना चाहते हैं तो आप इंडिविजुअली भी टैपिंग स्टार्ट कर सकते हैं। कैसे? आप अपनी लेग्स को उठाइए, लेग्स को ज़ोर ज़ोर से ऐसे टैप करिए, आपको गर्माहट ज़रूर मिलेगी। ये है, इसको लिया आपने, यहाँ पे आपने करना शुरू किया, this is या फिर खुद ही अपनी आप मसाज कर सकते हैं यहाँ टैप करते हुए। यस, इस हाथ को लेते हुए। यस, ओके। कुछ स्कूल्स में दो दो पार्टनर शुरू हुए हैं। आप सुन पा रहे हैं मुझे? Okay good. अभी हमारी पहली एक्टिविटी जो है, आप दो दो के पार्टनर्स में खड़े हो जाइए और आप इंडिविजुअली या पार्टनर्स में मसाज शुरू करिए। बॉडी को खोलने के लिए हम थोड़ी सी मसाज करेंगे। कैसे? ये आपका लेफ्ट हैंड लीजिए, इस पे टैपिंग आप लोग स्टार्ट करेंगे जोर से। सिमिलरली राइट हैंड आएगा तो राइट हैंड के साथ हम राइट हैंड की टैपिंग शुरू कर देंगे। जैसी आपकी अपर बॉडी हो जाए उसके बाद आप लेग्स की तरफ आएंगे, क्योंकि हमारी क्लास में हमको टांगों की बहुत ज़रूरत है और अगर टांगों में अकड़न आ गई तो आप ढंग से चल भी नहीं पाएंगे। तो इसलिए जितना भी जोर आपको लग रहा है लगा पड़ा लगा सकते हैं आप, तो उसको जोर से लगाइए। Yes, very good. And individually shoulders के लिए शोल्डर्स को अच्छे से मूव कर लीजिए ताकि शोल्डर्स में जितनी भी अकड़न हो वो सारी निकल जाए। Very good, nice. KV Sagar MP बहुत अच्छा कर रहे हैं, वेरी गुड, ओके नाइस। अब हाथों को अपने अच्छे से रब कर लीजिए ताकि थोड़ी सी गर्माहट आ जाए बॉडी के अंदर, और उसको अपने नेक पे, जैसे हाथ गर्म हो जाए, नेक पे, कान के पीछे, अपने चीक्स पे, अपने पूरे फेस पे लगाइए।
Yes, okay, very good. तो आज का हमारा सेशन है स्टोरी टेलिंग। अब इसमें क्या करेंगे वो मैं आपको बाद में बताऊंगा, लेकिन उससे पहले हम लोग एक एक्टिविटी करेंगे। क्या है, हमारे नाटक में और हमारी कहानियों में बहुत सारे किरदार होते हैं, बहुत कैरेक्टर्स होते हैं, उनका चलने का अपना एक तरीका होता है। तो अब आपका कैरेक्टर चलेगा कैसे, उसके लिए हमने एक छोटी सी टेक्निक बनाई है। फॉर एग्जाम्पल, एक कैरेक्टर है जिसका लीडिंग बॉडी पार्ट है उसका पेट, तो वो अगर चलेगा वो पेट के थ्रू चलेगा, यूं। उसका जो लीडिंग बॉडी पार्ट है वो उसका पेट है, तो वो चलेगा पेट के साथ चलेगा, पेट आगे। अब कोई एक कैरेक्टर जिसका लीडिंग बॉडी पार्ट उसका चेहरा है ये, तो वो चलेगा यूं करते हुए, मतलब उसका जो चेहरा है वो उसकी पूरी बॉडी को लीड करेगा। या फिर कोई एक इंसान है जिसका बॉडी पार्ट है उसकी टांग, तो वो चलेगा टांग के साथ ऐसे, जो टांग है वो उसकी पूरी बॉडी को लीड करेगी। या फिर कोई एक ऐसा इंसान है जिसका लीडिंग पार्ट उसके बम्स है, तो वो चलेगा ऐसे करते हुए। इजी। तो अब आपको क्या करना है, अपनी बॉडी में एक ऐसा पार्ट ढूंढना है जो आपके कैरेक्टर को लीड करेगा। जैसे कि वो नाक हो सकती है, वो कान हो सकता है, वो आपकी चिन हो सकती है, वो आपकी चेस्ट हो सकती है, वो आपका पेट हो सकता है, वो आपकी टांग हो सकती है, वो आपके बम्स हो सकते हैं। कोई भी कैरेक्टर आप बना सकते हैं, लेकिन उसका एक बॉडी पार्ट होना चाहिए जिससे आप उस कैरेक्टर को चलवाएंगे, यानी कि उसका एक बॉडी पार्ट लीड में रहेगा हमेशा। तो चलिए आप लोग खड़े हो जाइए इंडिविजुअली, एक एक बॉडी पार्ट से लीड करिए अपने कैरेक्टर को। Quickly. Good, Roorkee, nice, yes. अलग अलग सब एक साथ कर रहे हैं, एक ही बॉडी पार्ट में लीड कर रहे हैं, अलग अलग बॉडी पार्ट से लीड करेंगे। केवी रुड़की, अलग अलग बॉडी पार्ट बनाइए। Okay good, yes. हम्म, KV Paluwas, एक बॉडी पार्ट को लीजिए, उससे लीड करिए अपने कैरेक्टर को। Yes, very good, nice, good. अच्छा वेट पालुवास, अभी आपने अपनी टांग को बनाया है अपना लीडिंग कैरेक्टर, तो आप आगे तो ऐसे ही आएंगे, अगर आपको पीछे जाना है तो आपकी टांग ही आपको पीछे लेके जाएगी, आप सीधा यूं पीछे नहीं आएंगे, क्योंकि आपका टांग जो है वो आपका लीडिंग कैरेक्टर है, तो आप टांग ही आपकी हमेशा आगे आनी चाहिए। तो आपको मुड़ना भी है तो आप पूरा ऐसे मुड़ेंगे। क्लियर?
चलिए अब मेरे को एक बार दिखाइए आप नोज से कैसे लीड करेंगे अपनी बॉडी को, थ्रू नोज। यस, अगर नोज आपका लीडिंग पार्ट हो जाए तो कैसे आप लोग नोज के थ्रू आप कैसे लीड करेंगे?
आवाज नहीं आ रही।
सर एक बार दोबारा बताओ।
हाँ, मैं ये कह रहा हूं जो भी बॉडी पार्ट रहेगा आप उसी के थ्रू लीड करेंगे। जैसे कि ये पेट है तो आप पेट से ही आगे चलेंगे, मतलब पेट हमेशा आगे होना चाहिए। अगर आपको पीछे भी जाना है तो आप ऐसे पीछे नहीं जाएंगे, आपका पेट है वो आपको पीछे लेके जाएगा। Clear? Yes yes, good, nice, okay. चलिए, ये हमारी एक्टिविटी हुई, ये हमारी एक्टिविटी हुई कैरेक्टर्स को लीड कैसे करने की।
सर आप ज्योति के भी
अब अभी हम जब चल रहे थे तो हम खुद चल रहे थे। जैसे कि मुझे पता था कि मेरा कान है लीडिंग बॉडी पार्ट, तो मैं कान से चलूंगा। सोचिए अगर हमारे इस कैरेक्टर को कोई और चलाए तो हम कैसे चलेंगे। तो हमारी इस नेक्स्ट एक्टिविटी का नाम है इमेजिनरी रोप। इसमें मैं एक रस्सी लूंगा, इमेजिनरी एक रोप होगी मेरे हाथ में, एक रस्सी होगी। मैं अपने दूसरे कैरेक्टर के नाक में वो रस्सी घुसाऊंगा और नाक के थ्रू मैं उसको लीड करवाऊंगा। कैसे, मैं एग्जांपल देता हूं। सर आप फिर से आएंगे दो मिनट के लिए, आ जाइए। हमारी इस एक्टिविटी का नाम है इमेजिनरी रोप। अब जैसे हम पहले खुद चल रहे थे, अब हम दूसरे कैरेक्टर को चलाएंगे। आपका लीडिंग बॉडी पार्ट क्या है?
नो।
नोज है। थोड़ा सा पीछे हो जाइए सर। हाँ, तो ये मैंने रस्सी ली, ये मैंने फेंकी और ये इनके नाक पे जाके फिट हो गई। तो अब मैं नाक से इनको चलाऊंगा आगे, धीरे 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 धीरे। अब जैसे जैसे मेरी ये रस्सी चलेगी वैसे वैसे ये चलेंगे। मैंने रस्सी ऊपर की तो ये ऊपर हो गए, मैंने रस्सी नीचे की तो ये नीचे हो गई, मैं राइट लेके गया तो राइट हो गया, मैं लेफ्ट लेके गया तो लेफ्ट हो गया। बिल्कुल ऐसे ही। अगर इनका पेट है, अगर इनका लीडिंग बॉडी पार्ट, तो मैं रस्सी घुमाऊंगा, इनके पेट में डालूंगा और अब मैं चलाऊंगा इनको तो ये चलेंगे, पेट से ही चलेंगे। अब मैंने ऊपर किया तो पेट ऊपर, नीचे किया तो पेट नीचे। क्लियर? इजी? कुछ स्कूल्स ने करना भी शुरू कर दिया, वेरी गुड। ओके, केवी रुड़की,
Yes sir.
हाँ सुनो बेटा।
हाँ गुड, चलाइए, यस चलाइए,
हाँ हाँ पेट में, पेट पेट में, हाँ पेट में रस्सी, हाँ यहाँ से बंद करके, ठीक है
गुड, नाइस।
Sir any question please.
अच्छा, वेरी गुड। चलिए कंटिन्यू करिए। बॉडी पार्ट एक बार जो बना लिया फिर चेंज करिए। पेट से किया, नाक से कर सकते हैं, आँखों से कर सकते हैं, सिर से कर सकते हैं, किसी भी बॉडी पार्ट को ले सकते हैं। Thank you sir, हम आपको फिर से बुलाएँगे। ओके, केवी पिंजोर, रस्सी अगर ऊपर की तो पूरा बॉडी पार्ट ऊपर जाएगा। अगर आप रस्सी को ऊपर कर रहे हैं तो पूरा बॉडी पार्ट ऊपर जाएगा, और अगर नीचे कर रहे हैं तो पूरी बॉडी नीचे जाएगी, लेकिन लीड में आपका वही पार्ट होना चाहिए जो है। अगर नाक को खींचा आपने तो नाक से ऊपर जाएँगे, नाक ही नीचे जाएगी। क्लियर? स्टार्ट। अलग-अलग बॉडी पार्ट्स के साथ लीड करिए। Start start start.
एक पेट के साथ, एक फेस के साथ, एक हाथ के साथ।
Yes, good. हाँ, गुड गुड गुड, कंटिन्यू। हाँ, उसको मूव भी करिए, उसको मूव भी करिए। Okay good. चलिए अब ये एक्टिविटी हमारी यहीं पे खत्म करते हैं, नेक्स्ट एक्टिविटी शुरू करते हैं। तो आप जहाँ पर भी है, सिर्फ इनको आप लोग, अ, कटनी, केवी कटनी, हेलो, खड़े हो जाइए सारे, खड़े हो जाइए सारे।
इनको खड़ा कर दो। कटनी।
KV Katni please stand up so that you can see me easily. All right, चलिए अब आप जो भी एक्टिविटी कर रहे हैं उसको रोक दीजिए और कैमरे की तरफ फेस करिए, मुझे कुछ बताना है बहुत ज़रूरी। ओके, तो आज का जैसे हमारा टॉपिक है स्टोरी टेलिंग। तो स्टोरीज होती क्या है, स्टोरी टेलिंग किसको कहते हैं, स्टोरी टेलिंग किस चिड़िया का नाम है, ये मैं आज आपको बताऊँगा। आपको पता है हमारे इस भारत देश की सबसे यूनिक, सबसे अद्भुत चीज़ क्या है? वो है हमारे इस देश की कहानियाँ। क्योंकि कहानियाँ जो है हमें बहुत कुछ सिखाती है, हमें प्यार करना सिखाती है, हमें माफ़ करना सिखाती है, और भी बहुत सारी चीज़ें हैं जो कहानियाँ हमें सिखाती है। और कहानियों के साथ हमारा जो ये रिश्ता है, जो कनेक्शन है लाइफ का, वो एकदम अटूट है। क्योंकि समय बदल जाता है, अर्थ बदल जाते हैं, सारे संदर्भ बदल जाते हैं, सारे रेफरेंसेस बदल जाते हैं, लेकिन कहानी के साथ जो हमारा रिश्ता रहता है वो एकदम हमेशा जुड़ा रहता है। आप इतिहास से कोई भी एक कहानी उठा लीजिए, चाहे वो कितनी भी पुरानी क्यों ना हो, आपको उसके साथ कोई ना कोई एक कनेक्शन जरूर मिलेगा। और जिस ज़रा भोजन यानी कि फूड, खाना हमारे जीवन को जीवित बनाता है, ठीक उसी तरह कहानियाँ जो है हमारी जिंदगी को जीने लायक बनाती है। और कहानियों की सबसे अच्छी बात यह है कि आप किसी भी चीज पर कहानी बना सकते हैं। जैसे कि ये एक पेन है, मैं इसके ऊपर भी कोई भी एक कहानी बना सकता हूँ। जैसे कि ये पेन, इसका नाम है पार्कर, बहुत शैतान पेन है, कभी भी बंद हो जाता है लिखना और कभी भी चल पड़ता है, और कभी कभार तो ये अपने आप ही लीक हो जाता है। तो जैसे मैंने इस पेन की कहानी बनाई, आप दुनिया में किसी भी चीज़ पर किसी भी चीज़ की कहानी आप लोग बना सकते हैं। तो अब एक छोटी सी एक्टिविटी करेंगे हमारे इस स्टोरी टेलिंग के लिए। हमारी उस एक्टिविटी का नाम है सुनो कहानी बुनो कहानी। इसमें आप एक कहानी बनाएंगे खुद। कैसे, ये मैं आपको बताऊंगा। अगर आप इस एक्टिविटी को अच्छे से करना चाहते हैं तो कैमरे की तरफ ध्यान से देखिए, चुपचाप, और ध्यान से सुनिएगा कि हम क्या करेंगे। ओके, इससे पहले कि मैं एक्टिविटी शुरू करूं, मैं एक चीज़ आपको बताना चाहता हूं। कोई भी कहानी होती है वो मज़ेदार तभी होगी, उसमें मज़ा तभी आएगा जब उसमें एक बहुत बड़ा कन्फ्लिक्ट होगा। यानी कि मैं अपने कुछ लोगों को पहले बता चुका हूं, कहानी में ड्रामा तभी क्रिएट होगा, मज़ा तभी आएगा जब उसमें एक कन्फ्लिक्ट होगा। हमारे यहाँ एक कहावत है, एक ने कही दूसरे ने मानी, नानक कहे दोनों ज्ञानी। पर इसमें ना ही कोई ड्रामा ना ही कोई कहानी। समझिए, दो लोगों की कहानी चल रही है, उसमें कोई कॉन्फ्लिक्ट नहीं आया तो उस कहानी का कोई मतलब नहीं रहेगा। लेकिन अगर कॉन्फ्लिक्ट आएगा तो वो कहानी में मजा आएगा, कहानी में ड्रामा क्रिएट होगा। तो अब इस एक्टिविटी को करना कैसे है मैं आपको बताता हूं। सर आप फिर से आएंगे मेरे पास। तो हमारी इस कहानी, हमारी इस एक्टिविटी का नाम है सुनो कहानी बुनो कहानी। अब जैसे आप लोग वहां पर खड़े हैं पार्टनर्स में, आप दो दो के पेयर्स बना लीजिए। जैसे पेयर मैं हूं वन और ये है सेकंड, तो आप भी जल्दी से अपने अपने पेयर्स बना लीजिए क्विकली। ओके राइट, तो अब ध्यान से सुनिएगा, मैं जब तक आपको बोलूं ना आप शुरू करिए, आप शुरू मत कीजिएगा, पहले आप सुनिएगा। मैं एक लाइन बोलूंगा, कोई भी हो सकती है वो लाइन, और फिर जो सर है हमारे वो उसको आगे कंटिन्यू करेंगे। फिर ये जहां पर भी रुकेंगे फिर मैं वहां से कंटिन्यू करूंगा, और ये मैं जहां पर खत्म करूंगा वहां पे सर आगे शुरू करेंगे। तो हमको एक छोटी सी कहानी बनानी है, एक छोटी सी कहानी बनाएंगे, लेकिन ध्यान रहे उस कहानी में कंफ्लिक्ट जरूर होना चाहिए, कंफ्लिक्ट। तो देखिए हम कैसे शुरू करते हैं। तो हम शुरू करते हैं, ध्यान दीजिएगा। एक लड़का था राजू, वो रास्ते में जा रहा था, तभी अचानक उसके सामने एक हाथी आ गया।
हाथी बोला, अरे भैया थोड़ा पानी पिला दो।
ठीक है, तो राजू ने हाथी को कहा, मैं क्यों पिलाऊं, खुद जाके पी लो।
अरे भैया, थोड़ा पानी पिला दोगे तो क्या चला जाएगा?
अरे मैं नहीं,
मैं बहुत दूर से आया हूँ, थका हुआ हूँ।
अरे मैं नहीं पिला सकता, तुम्हारे पास इतनी बड़ी बड़ी चार टांगे हैं, जाके खुद पानी पी लो।
अरे भैया, नदी थोड़ी दूर है, मैं बहुत थक गया हूँ, प्लीज अभी मेरे को पानी पिला दो।
अच्छा ठीक है, मैं तुम्हें पानी पिला दूँगा, लेकिन एक शर्त पर, तुम मुझे अपनी पीठ पर बिठाओ और पूरे जंगल की सैर कराओ। बोलो।
ये तो थोड़ी मुश्किल शर्त है, पानी ही तो पिलाना है तुमने।
अगर पानी पीना चाहते हो तो मुझे अपनी पीठ पर बिठाओ और पूरे जंगल की सैर कराओ, नहीं तो मैं जा रहा हूँ यहाँ से।
चलो ठीक है, मैं पूरे जंगल की तो नहीं, तुमको उस पहाड़ तक की सैर करवा दूँगा जो सामने नजर आ रहा है।
ठीक है, तो राजू ने क्या किया, वो नदी पे गया, पानी भरा और जाके उस हाथी को पानी पिलाया। उस दिन के बाद से हाथी और राजू एक बहुत ही गहरे दोस्त बन गए। आया समझ में कैसे? मैंने एक लाइन बोली, फिर सर ने एक लाइन बोली, फिर मैंने एक लाइन बोली, फिर सर ने एक लाइन बोली। तो ऐसे करते करते आपको एक छोटी सी कहानी बनानी है। क्लियर? जिस स्कूल को समझ में आ गया प्लीज रेज your hands, अगर आपको क्लियर हो गया कि हमको करना क्या है। ओके गुड, तो आप जल्दी से दो दो के पार्टनर्स में आ जाइए, क्विकली दो दो के पार्टनर्स में आ जाइए। यस, सामने सामने, और आप कहानी बनाना शुरू करेंगे। मैं एक लाइन बोलूँगा, फिर ये बोलेंगे, फिर मैं बोलूँगा, फिर ये बोलेंगे। और याद करिएगा एक कंफ्लिक्ट होना चाहिए। जैसे हमारी कहानी में कंफ्लिक्ट था, उसने मना कर दिया कि मैं पानी नहीं पिलाऊँगा, खुद जाके पी लो। फिर हाथी ने फिर से उसको बोला प्लीज पिला दो, मैं बहुत थक गया हूँ। लेकिन उसने एक शर्त लगा दी कि अगर मैं तुमको पानी पिलाऊँगा तो तुम्हें पूरे जंगल की सैर करानी पड़ेगी। हाथी के ने कहा नहीं, मैं बहुत थका हुआ हूँ। फिर इनके बीच में एक कंफ्लिक्ट आ गया। तो कंफ्लिक्ट का आना बहुत जरूरी है, तभी कहानी में मजा आएगा। ओके, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। दो दो के पेयर्स में आप लोग खड़े हो जाइए, अपनी कहानी बनाना शुरू करिए। Thank you sir.
हाथी वाली
केवी Roorkee थोड़ा जोर से, ताकि मैं भी आपको सुन पाऊँ, आपकी कहानी सुन पाऊँ, आप क्या बना रहे हैं कहानी।
क्या तुम मुझे पानी पिला दो। अरे हाँ, मैं पानी पिला दूँगा, लेकिन एक शर्त पर।
जी।
क्या? कैसी शर्त? तुम मुझे पूरे जंगल की सैर कराना। ये तो बड़ी बड़ी शर्त हो गई। चलो, जो मैं जंगल की तो नहीं, पहाड़ जो पहाड़ दिख रहा है उसकी सैर करवा सकता हूँ।
ओके, केवी रूड़की,
चलो फिर ठीक।
आपको अपनी कोई एक कहानी बनानी है। वो कहानी नहीं करनी जो मैंने और सर ने की, आपको अपनी कहानी बनानी है। आप एक लाइन बोलिए, कोई भी लाइन हो सकती है। उसके बाद दूसरा जो आपका पर्सन है, सेकंड पर्सन है, वो फिर एक लाइन बोलेगा। और याद रखिएगा वो रिलेटेड होनी चाहिए।
हम वापस जाएँगे।
मैं मास्टर कहा गई थी तो मेरे को सामने एक हाथी आया। उसने मेरे को बोला कि मुझे एक गिलास पानी पिला दो। उसने बोला पानी पिला दो। फिर हाथी ने कहा मुझे एक गिलास पानी पिला दो। मैंने उसे पानी दिया तो उसने कहा तुमने बहुत अच्छा किया, तुमको इसका फल बहुत मीठा मिलेगा। फिर मुझे भूख भी लगी भूख लगी। फिर मेरे मैं जब अपने घर जा रही थी, मेरे साथ।
ओके, ऑलराइट, ओके। कुछ स्कूल्स ने बहुत अच्छे से किया, कुछ को समझ में नहीं आया, तो मैं फिर से बता देता हूँ एक बार कि हमारी इस एक्टिविटी का नाम है सुनो कहानी बुनो कहानी। आप एक कैरेक्टर है जो कि कहानी सुना रहे हैं और आपके साथ एक और कैरेक्टर होगा जो कहानी सुनाएगा। आपको कहानी सुनानी है थर्ड पर्सन में। एक होता है फर्स्ट पर्सन जिसमें आप बोलेंगे कि मैं आकाश, मैं रास्ते में जा रहा था तभी मुझे कोई मिल गया। जब आप थर्ड पर्सन में सुनाएँगे तो आप बोलेंगे कि एक लड़का था आकाश जो कि रास्ते में जा रहा था और तभी अचानक उसे कोई मिला। तो हमारी इस एक्टिविटी के लिए आप जब भी कहानी बनाएँगे या कहानी सुनाएँगे तो आप थर्ड पर्सन में सुनाएँगे, सुनो कहानी बुनो कहानी के लिए। चलिए इसके बाद हम नेक्स्ट एक्टिविटी की ओर बढ़ते हैं, लेकिन उससे पहले जो कि आज का हमारा टॉपिक है स्टोरी टेलिंग, उसके बारे में आपको कुछ और बता देता हूं। जैसे मैंने आपको बता दिया कि स्टोरीज क्या होती हैं, उसकी क्यों ज़रूरत है हमें और वो हमें क्या-क्या सिखाती है। तो अब मैं आपको बताता हूं कि स्टोरी टेलिंग क्या होता है। जिस तरीके से आप सुना रहे थे और सुन रहे थे उसको हम लोग कहते हैं स्टोरी टेलिंग। तो इस कहानी सुनने और सुनाने की इस कला को हम लोग कहते हैं स्टोरी टेलिंग। और ये आज से अभी पिछले कुछ 15-20 सालों से नहीं शुरू हुआ। ये माध्यम जो है कहानियां सुनाने का माध्यम जो है वो सदियों से चला आ रहा है, बहुत पहले से। राजा महाराजा ये सब कहानी सुना करते थे। और आप लोगों को अगर याद हो कि बचपन में आपकी नानी माँ, आपकी दादी माँ, आपके मम्मी पापा आपको कहानियाँ सुनाते थे, तो वो भी स्टोरी टेलिंग ही होता था। तो हमारी इस स्टोरी टेलिंग के कुछ फॉर्म्स होती है। जैसे सबसे पहले अगर एकदम पीछे जाएं हम इतिहास में, तो सबसे पहले शुरू हुई थी केव पेंटिंग शुरू हुई थी। जो अर्ली मैन्स थे वो लोग केव पे पेंट किया करते थे, ड्रॉ करते थे पिक्चर्स और उसके थ्रू कहानियां बताते थे, क्योंकि उस समय कोई भाषा, कोई लैंग्वेज इन्वेंट नहीं हुई थी। अब जैसे ही भाषा हमारी इन्वेंट हुई, हमारी लैंग्वेज स्टार्ट हुई, तो एक नया फॉर्म आ गया स्टोरी टेलिंग में, जिसको हम कहते हैं oral form of story telling, जो आज भी चल रहा है, जिसमें भाषा के थ्रू हम कहानी सुनाते हैं या किसी को बताते हैं। आपके मम्मी पापा आपके दादा दादी, आपके नाना नानी जब भी आपको बिना किसी चीज के सिर्फ भाषा के थ्रू कहानी सुना रहे हो तो उसे हम कहेंगे oral form of story telling. इसके बाद हमारा आता है fable form of story telling. Fables, जिसमें जिस कहानियों में जानवरों का उपयोग करके एक मॉरल, एक लेसन आपको समझाया जाए, जैसे बंदर और मगरमच्छ की कहानी जो है हमारी पंचतंत्र की, या फिर शेर और खरगोश की कहानी, उसको हम कहेंगे fable form of story telling. उसके बाद जैसे जैसे आगे लैंग्वेज बढ़ती गई, प्रिंटिंग प्रेस आना शुरू हुई, टेक्स्ट आया, तो उसे हमने बोला text form of story telling. जैसे कि आज हमारे पास जितनी की किताब है वो भी एक फॉर्म है स्टोरी टेलिंग का। अगर हम पीछे के ज़माने जाए, पहले के ज़माने में जाए, इतिहास में जब प्रिंटिंग प्रेस नहीं आई थी, जब हाथों से ही लिखा जाता था, तो तब बहुत ही गिनी चुनी किताबें हुआ करती थी और उस समय में हर किसी को पढ़ना नहीं आता था, हर किसी को हर भाषा समझ में नहीं आती थी। तो आज 21वीं सदी में जबकि प्रिंटिंग प्रेस इतनी बढ़ गई है, एक किताब, एक कहानी हजारों भाषाओं में उपलब्ध है, तो वो text form of story telling जो है वो बहुत ज़्यादा डेवलप और बहुत ज़्यादा एडवांस हो गया है। इसके बाद आता है हमारा स्टोरी टेलिंग का जो एक और फॉर्म है, जो कि है Theatre, ड्रामा जिसे हम कहते हैं, वो भी एक फॉर्म ही है स्टोरी टेलिंग का, बस उसमें ऑडियंस बहुत ज़्यादा होती है, उसमें हमारे पास सेट्स होते हैं, उसमें हम लाइव एक्शंस करते हैं, तो उसको हम बोलेंगे live action form of story telling theatre को। उसके बाद आखिर में हमारी आती है फिल्म एंड टेलीविजन, जो सीरियल्स, जो मूवीज आप सिनेमा घरों में देख रहे हैं, वो एक और फॉर्म है स्टोरी टेलिंग के लिए। तो ये कुछ गिने चुने फॉर्म्स है स्टोरी टेलिंग के लिए। तो अब हमारी लास्ट एक्टिविटी, जो कि बहुत ही मज़ेदार एक्टिविटी है, जिसमें कहानी तो मैं सुनाऊंगा, लेकिन एक्शन जो है, जो कहानी के जो एक्शन होंगे वो कोई और करेगा। कैसे, मैं आपको बताता हूं। इसमें भी हम लोगों को दो लोगों की जरूरत है, तो मैं वापस सर को बुलाना चाहूंगा कि सर आप आ जाइए एक बार वापस पीछे, ताकि हम लोग अपनी नेक्स्ट एक्टिविटी शुरू कर सके। तो अब इसमें क्या होगा, मेरे पीछे सर खड़े होंगे, कहानी मैं सुनाऊंगा, लेकिन जो भी एक्शंस होंगे वो सर करेंगे। कैसे? जैसे मैंने अपने हाथ पीछे रखे और सर जो है, आप एकदम मेरे सर के पीछे एकदम, यस, हाँ। तो अब कहानी मैं सुनाऊंगा, लेकिन जो एक्शंस है वो पीछे से होंगे। कैसे? मैं वापस शुरू करता हूं एक कहानी। एक लड़की थी जिसका नाम था जेन्या। क्या नाम था? जेन्या। उसकी मम्मी ने उसे कहा कि मार्केट जाओ जल्दी से और ताजे ताजे गर्मा गर्म जलेबी लेकर आओ। तो जेनिया ने कहा ठीक है, मुझे थोड़े से पैसे दे दो।
तो मम्मी ने कहा ठीक है पैसे ले लो। तो जेनिया जैसी जा रही थी मार्केट में, तो उसने देखा कि उसके सामने एक जोकर आ गया जो कि बहुत सारी करतब कर रहा था। वो बॉल्स, जगलिंग बॉल्स जो है उसको उछाल रहा था, वो कुछ मैजिक ट्रिक्स दिखा रहा था। तो उसे देखते देखते जेनिया उसके करतब में खो गई और उसके बाद एक कुत्ता आया पीछे से जो जलेबी के सारे पैकेट्स उठा के ले गया और जेनिया भागते भागते दौड़ते दौड़ते उसके पीछे गई और किसी एक अनजान शहर में पहुँच गई। इजी क्लियर? तो देखा आपने कैसे जो सामने वाला जो आपका कैरेक्टर है वो कहानी सुना रहा है और जो मेरे पीछे है जो छुप के बैठे हैं वो हाथों के थ्रू एक्शंस कर रहे हैं। लेकिन एक चीज ध्यान रहे फिर से, हम लोग कहानी सुनाएँगे थर्ड पर्सन में। थर्ड पर्सन में यानी कि एक लड़की थी जेनिया, वो सुबह उठी, उसकी मम्मी ने उसको जगाया। अगर ये कहानी हमको फर्स्ट पर्सन में सुनाती होती तो हम कहते एक मेरा नाम जेनिया है, मेरी मम्मी ने सुबह मुझे उठाया और मैं गई बाजार में जलेबियाँ लेने। तो आप कोई भी कहानी सुनाएँगे वो थर्ड पर्सन में होगी। क्लियर? क्लियर? ओके, चलिए शुरू करिए एक बार, मैं देखता हूं आपको समझ में आया अच्छे से कि नहीं। Yes, quickly start. शरीर कोई और होगा, आवाज कोई और होगा। ठीक है, thank you sir, जा सकते हैं, thank you very much.
एक लकड़हारा था, एक लकड़हारा था, वो एक बार गाँव में गया लकड़ी काटने, तो उसकी उसकी वो लकड़ी काटने बैठा, उसकी कुल्हाड़ी गिर गई पानी में, तो वो रोने लगा बैठ बैठ के। तो वहाँ से वहाँ से पानी में से जलपरी निकल कर आई, जो बोली अरे तुम रो क्यों रहे हो? उसने बोला मेरी कुल्हाड़ी गिर गई है पानी में। तो बोलने फिर वो अंदर गई और एक सोने की कुल्हाड़ी लेके आई।
Okay good Sagar MP, good, continue करते रहिए, गुड, कंटिन्यू करते रहिए आप लोग।
उनने उनने
यस गुड, ऐसे हाँ, अब साइड से हाथ निकालिए, जो भी आपके पीछे है वो आपके साइड से हाथ निकालेगा। हाँ ऐसे, गुड, राइट। अब जो सामने है, the person who is standing in the front, जो सामने है वो कहानी सुनाएगा और जो पीछे वाला है वो एक्शंस करेगा हाथों से। चलिए कहानी सुनाना शुरू करिए आप।
Yes, sir. Yes, sir. Start, sir.
एक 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 मगरमच्छ होता है। वो नदी की वो नदी किनारे आता है। उसको भूख लगी होती है। पेड़
हम्म।
पेड़ पे बेरीज होती है।
Okay KV Rohini stop
वहाँ पे फल होती।
stop. जो आपके पीछे वाला पर्सन है उसको एक्शंस करने हैं। जैसे आपने कहा मगरमच्छ, तो वो मगरमच्छ बनाएगा अपने हाथों से, तो आपको एक्शंस करने हैं। जो पीछे होगा वो सिर्फ हाथ रख घुसा के खड़े होने के लिए रेडी नहीं है, आपको कुछ एक्शन भी करने हैं साथ में। जैसे आपकी कहानी में अगर मगरमच्छ है तो आप मगरमच्छ बनाइए, अगर बंदर आ रहा है तो बंदर बनाइए, ऐसे करके। ओके, तो थैंक यू वेरी मच आज आने के लिए। आ, ये स्टोरी टेलिंग की जो जितनी भी क्लास थी ये बहुत अच्छी रही आज, और मैं नेक्स्ट क्लास में भी थोड़ी सी बात करूंगा स्टोरी टेलिंग के बारे में। तो जब तक मेरी नेक्स्ट क्लास नहीं होती, आप कहानियाँ पढ़ते रहिए, कहानियों के साथ जुड़े रहिए, और मैं चाहूँगा कि आप ऐसी कहानियाँ पढ़ें जिसके साथ आपका कोई रिश्ता हो, एक लाइफ का कनेक्शन जुड़े रहे। तो चलिए इसी के साथ हम लोग यहाँ पर सेशन कंप्लीट करते हैं।
हमारी रिकॉर्डेड क्लास है।
अगर कोई क्वेरीज है आपके लिए तो आप हमें मेल भी कर सकते हैं, school at the rate R two R Virsa dot com. Okay, इसी के साथ मैं बाय कहना चाहूँगा। बाय के लिए हम लोग जो अपना थैंक यू सॉन्ग यूज़ करते हैं, अगर आप लोगों ने किया हुआ है तो आप लोग मेरे साथ कर सकते हैं। आप लोग तैयार हैं थैंक यू सॉन्ग के लिए? Okay, thank you, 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 thank you. Good bye. मैं जल्दी मिलूंगा आपसे। टाटा।